असलाम लेकुम सूटेंस वाज हम लोगोंने अगेन एक बहुत इंपोर्टन टॉपिक जो प्रॉस्टेट कैंसर है उसके बारे में पढ़ना है अब आप लोग जब एक टॉपिक का नाम सोचते है न तो थोड़ा ब्रॉडर एस्पेक्ट में जिनरली सोचा करें कि प्रॉस्ट तो आपने ब्रॉडर एस्पेक्ट पे सोचना है कि इसकी इंवस्टिगेशन में क्या करा हूँ और इसके ट्रीटमेंट में क्या कर सकता हूँ यह मेल्स के अंदर काफी जादा 65 से उपर मोस्ट कॉमन मलिगन टूमर है तो जाहिर सी बात है बिटे कि इसको देखने के लिए स इसके बाद हम CT करते हैं MRI करते हैं to see the extent उसके लावा बोनी स्कैन करते हैं बोन मेटस्टेसिस देखने के लिए और बोनी मेटस्टेसिस के बाद रीडियो ग्राफ और इस तरह की चीज़ें और लिवर फंक्शन टेस्ट उसी देखने के लिए करते हैं अब हम इसके treatment क्या करे लिवर बोनी स्कारी के मेटस्टेसि ने रेडिकल प्रॉस्टेक्टमे करेंगे या रिडियो थेरपी कर सकते हैं या फिर आपको बदा है कि यह घ्रॉ करता है यह होर्मून की वज़ा से टेस्टोस्टिरॉन की वज़ा से करता है वह TIME तेस्टीरोन को अपोज करने की कोशश्श करेंगे तो ये एक ब्रॉडर एस्पेक्ट पे थोड़ी सी बात है कि प्रॉस्टेट कैंसर मेल में प्रॉस्टेट का कैंसर है उसकी डाइग्नोसिस के बाद इंवस्टिकेशन में मैं क्या-क्या कराऊंगी PSA कराऊंगी Ultrasound कराऊंगी Biopsy कराऊंगी इसके बाद CT MRI कराऊंगी Bony Scan है Radio Graphy है LFTs है और Treatment में Prostatectomy है Radio Therapy है या Hormonal Ablation है अब इसकी डिटेल पढ़ते हैं मैं वैसे कह रही थे आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए Okay, so prostate cancer के अगर हम लोग बात करेंगे बिटे तो prostate cancer आपने याद रखना है कि ये most common most common जो है malignant tumor है जो males के अंदर पाया जाता है above 65 यानि 65 के बाद जो male cancers के साथ आते हैं उसमें most common cancer prostate हो सकता है अब previous video से अगर आपनों को याद हो तो हमने बात की थी कि जो prostate cancer है वो किस zone से arise होता है जो good peripheral zone से arise होता है यहाँ पर एक बात आपने याद रखनी है कि जब हम BBH के लिए treatment करते हैं और prostatectomy करते हैं तो उसमें mostly जो central zone थी या transitional zone है उसको remove कर लिया जाता है जबकि peripheral zone वहीं पड़ी रहती है इसका मतलब है BBH के treatment के बाद ऐसा नहीं है कि उस patient को prostate cancer नहीं हो सकता prostate cancer हो सकता है क्योंकि peripheral zone तो वहीं ही पड़ी रहती है ठीक है उसके बाद अगर हम देखें कि क्या risk factor है यानि किन लोगों के अंदर prostate cancer most commonly वाया जाता है तो सबसे पहले तो जो male gender है जायरा हो ही है उन्हीं के अंदर होता है number two age है जैसे जैसे age बढ़ती जाती है risk और जो incidence है वो बढ़ता जाता है उसके लावा उसने का थोड़ा सा ये race specific भी है यानि blacks के अंदर जादा होता है और अगर हम diet की बात करेंगे तो जो लोग high fiber diet लेते हैं fat diet soy उनके अंदर risk जो है वो काफी जादा है ठीक है so high fat diet लोगों के अंदर भी risk जादा है और most important risk factor जो है वो family history है वैसे अगर हमने इसकी surveillance करानी हो तो above 60 पे कराते हैं लेकिन अगर किसी की family में already मौझूद है तो ये recommended है यानि अगर आपके parent हैं आपके father है आपके dadabu को था तो आयाक के ताया को था तो आपने अपने बाबा के अंदर above 40 जाके PSA levels जो हैं वो time to time कराते रहने हैं for surveillance ठीक है DRE करा लें PSA करा लें तो ये इसके बिटे risk factors हैं अब risk factors के बाद एकर हम लोग pathology की बात करेंगे ये तो pathology को हम यहाँ पर इतना discuss नहीं करेंगे ये जो 95% तक cases में cancer होता है ये एडीनो कारसिनोमा ही होता है important चीज़ थोड़ी से इसकी spread है spread में आपने याद रखना है कि ये locally भी spread करता है इर्द गिर्ट के tissue में उसके लाब अगर हम देखेंगे तो इसका hematogenous spread होता है यानि ये blood के थुरू distant organs की तरफ spread करता है और फिर lymph nodes के थुरू spread भी करता है locally अगर हम कहेंगे तो इसने कहां spread करना है इसके इर्द गिर्द आपको पता है seminal vesicles होती है उनमें spread करता है फिर इसके उपर यहां पर अगर हम देखेंगे तो bladder की neck होती है so bladder की neck को involve कर लेता है उसके बाद bladder के अंदर जो trigon वाला area था trigon क्या area था bladder में जहां दो urotaric openings हैं ये एक trigon सा area बनता है इस trigon area को involve कर लेता है और उसके लावा कहता है कि trigon area के लावा अपवर्ट जब ये extend करता है तो उपर जाके जो urotaric openings हैं उनको भी involve कर लेता है ठीक है सम केसे में urotaric opening के इंवल्मेंट के बाद उपर क्या उनशुरू हो जाता है hydro ureter, hydronephrosis और even के distils of inter तक जा सकता है एक important बात उसने की वी है कि हमें पता है कि prostate के पीछे जो है वो rectum बढ़ावा होता है लेकिन अगर हम ये कहें कि rectum की involvement direct extension के थूँ होनी है तो वो थोड़ी rare है वो rare इस वज़ा से है कि आपने याद रखना है कि fetus के अंदर परिटोनियम का एक pelvic fold होते है वो fold नीचे की तरफ एक pouch की form में नीचे आ जाते है ठीक है फिर कुछ अरसे बाद ये जो pouch होते है ये fascia की शकल ले ले लेते है और ये prostate के posteriorly पड़ेवे होते है और ये जो एक specific fascia है इसका एक नाम है इसको हम कहते है denon villars ठीक है fascia of denon villars इसकी वज़ा से जो rectal extension है वो थोड़ी rare है ठीक है आपने याद रखना है कि ये उपर bladder को involve कर सकता है bladder की neck को involve करता है seminal physicals को involve कर लेता है ureter की openings को involve करता है trigon को करता है उपर kidney की तरफ spread हो सकता है through hydro ureter and hydronephrosis complaints हो सकती है लेकिन इसकी जो rectum की तरफ direct extension है वो थोड़ी rare है क्यों क्योंके वहाँ पे fascia of denon villars पड़ावा होता है number two हमने का कि इसका hematogenous spread है यानि blood के थूँ ये cancer spread करता है usually to the lower spine हम लोग कहते हैं कि ये ना bone loving tumor है ये बहुत जल्दी spread करता है bones के अंदर जाने कुछ काफी केसा देखे हैं prostatic cancer vertebra को involve करता है और फिर वह बहुत painful condition होती है patient literally चीखता है और वह बहुत मांग रहा होता है लेकिन बहुत दर्द में होता है बहुत दर्द में होता है prostate cancer जब bones के involve कर लेता है बारहल इसको ये से लिए कहते हैं bone loving tumor है ठीक है और bones का pattern आप लोगोंने याद रखना है कि सबसे पहले vertebra को involve करता है फिर उसकी बाद अगर हम देखेंगे तो ये femur को involve करता है femur के बाद अगर हम देखें तो pelvic bones involve होती है उसके इलावा thoracic vertebra फिर involve होगा ये thoracic ribs होगी then sternum and then skull ठीक है बेटे ताब भी समझा रहा है कि prostate जब vertebra को involve करेगा तो vertebra से उपर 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 जाना है tumor और skull में जाएक और unfortunately वेने ऐसा एक patient देखा है देखा किया family में ही था लेकिन बहुत बहुत ज़ादा painful condition है अला ताला ही बचाए यह बात हम दोगों ने कर ली उसके बाद हो कहता है कि इसके बाद इसकी जो involvement है वो lungs और liver तक भी जानी है लेकिन सबसे पहले इसने vertebra को involve करना है through blood क्योंकि यह bone loving tumor है उसके बाद अगर हम lymphatic spread की बात करेंगे तो lymph के थू भी यह spread होता है into the obturator lymph node फिर अगर हम देखेंगे तो यह internal iliac lymph node में spread करता है pre sacral या external iliac lymph node को भी involve कर लेगा ठीक है यह हो गया इसका spread की बात अब spread के बाद वो ही आ जाती है staging जो के मनूसी होती है लेकिन आ जाती है बेटे sometime paper में आपको बतानी चाहिए staging इसलिए भी बतानी चाहिए क्योंकि staging की base पे तो आपका treatment है sometime वो आपको बता देगा कि tumor जो है वो confined है within the prostatic capsule इसका मतलब है वो T2 की बात कर रहे अभी हम देखेंगे कि T2 का क्या treatment plan है इसलिए यह staging जरूरी है ठीक है तो हम देख लेते हैं कि T0 का मतलब यह होता है कि जब tumor excess नहीं किया जा सका T1 का यह मतलब होता है कि tumor जो है वो palpable नहीं है लेकिन उसको detect कर लिया गया specimen की base पे ठीक है जब हमने transurethral rectal prostatectomy की इसका specimen लिया और histopathology के लिए बज़वाया तो उसमें वो जो है वो detect हुआ है लेकिन खुद clinically वो जो है tumor वो palpable नहीं था so T के अंदर T1, A, 1, B and 1, C होता है फिर इसी तरह बिटे हमारे पास T2 है जोसका मतलब है कि tumor within the prosthetic capsule है और इसमें भी फिर हमारे पास 2A है, 2B है, 2C है उसके बाद T3 है कि जसके अंदर tumor जो है, वो prosthetic capsule से निकल जाता है और involve कर लेता है prosthetic capsule और बाहर पड़ी जो seminal vesicles है उनको और फिर again 3A होता है और 3B होता है, and last ली जो है वो हमारे पास 4 है, जिसमें tumor जो है, adjacent structure को pelvic side wall को involve कर लेता है, ठीक है, तो यहां से दुबारा पढ़ना शुरू कर देते हैं, कि T0 का ये मक्तब होता है, कि no tumor found यानि कि tumor आपको मिला ही नहीं है, अब T1 में आपने याद रखना है कि tumor impalpable है, यानि आपने DRE वगरा की तो उसके ओपर tumor आपको feel नहीं हुआ, tumor ये समय शक होता है कि cancer है, तो फिर अंडर इल्टरसाउंड गाइडन्स हम यूरीथरा के थू इंटर होते हैं, और प्रोस्टेट केक्टोकड़ा लेके उसके हिस्टो पाथालोजी करवाते हैं, अब अगर हमने हिस्टो पाथालोजी करा दी, और जो हमारे पेबल ट्यूमर बापसी पे मिल जाएं, इन रेस्ट पी एससे तो वो जो है उसको टी सी, वन सी का नाम दिया है, ठीक है, उसके बाद टी तू का मतलब है कि तूमर है लेकिन वो मौझूद है विदिन द प्रोस्थाटिक कैपसूल, कहा मौझूद है विदिन द प्रोस्थाटिक कैपसूल, अब फिर बेटे उसने 2A, 2B और 2C में किस तरह से का, कि टूमर है वन लॉब के अंदर है और वो भी लेस दन हाफ आफ अफ अफ द लॉब को इंवाल्व करता है, वन लॉब के अंदर है, लेकिन प्रोस्थाटिक कैपसूल को इंवेट कर चुका वा है, और 2C में वो कहता है कि दो लॉब्स जो है, उनको तूमर इंवाल्व कर रहा होगा, ठीक है, टूमर इं बोथ लॉब्स इसके बाद जो 3 वाली कैटेगरी है, इसमें वो तिव मर कहता है कि प्रोस्थाटिक कैपसूल को इंवेट कर चुका वा है, और 2C में हम कहते है, कि आउटसाइड द प्रोस्थाटिक कैपसूल है और 3B म हम कहते हैं seminal vesicles जो है उनकी involvement है 4a में ट्यूमर ने adjacent organs को इर्दगिर्द के adjacent organs को involved किया और 4b में pelvic wall में चला गया है so यह confusing है दो तीन दफाँ पढ़ेंगे तो इस आरे आपको याद हो जाएगी उसके बाद कहता है कि इसकी जो है वो gleason system के ओपर भी grading हुई भी है जिसमें हम इसको कहते हैं कि यह well differentiated है intermediate या moderately differentiated है या यह poorly differentiated है फिर gleason scale दियावा है 24 होता है 57 होता है और 810 का उतलब है यह poorly differentiated tumor है अब हम लोगोंने बात करनी है कि clinical features क्या है मतब यह tumor के clinical features किस तरह क्या आते हैं जो कह रहा है कि अगर तो tumor localized है यानि T1 और T2 T1 में तो है impalpable और T2 में हमने का है within the prostatic capsule है तो यहां पे usually patient जो है वो asymptomatic हो सकता है या lower urinary track के कुछ symptoms आ सकते हैं या rarely ही hematuria होगा लेकिन वो इतना common नहीं है लेकिन जाहर सी बात है कि अगर यह tumor जो है वो spread होना शुरू हो गया है metastasis शुरू हो गई वी है तो फिर disease के बहुत सारे symptom होंगे bladder outlet, obstruction वाली सारी complaints होंगी उसके बाद patient जो है उसको hematuria हो सकता है deep peronial pain हो सकता है और obstruction की वज़ा से hydronefrosis और patient renal failure में भी जा सकता है यहीं पर बिटे जब यह metastatic disease होगा तो metastasis की वज़ा से बहुत मसले है अगर तो bone के अंदर metastasis है तो आपको बताया है कि बहुत swear pain होता है ठीक है, उसके बात सेकिन बात यह है कि जब vertebra की involvement है तो उससे spinal cord compression होती है उसके इलावा जब आपका bone marrow की involvement होती है तो उससे number one anemia शुरू हो जाता है number two pain, cytopenia जो है वो शुरू हो सकता है वैसे भी जिसमें cancer फैल जाए वो patient बहुत पेल और बहुत कमजोर हो जाता है ठीक है उसके बाद हो कहता है कि अगर इसने lungs को involve कर लिया तो फिर जो है कफ शुरू हो जाएगी hemoptasis खून की उल्टी वगरा आसकती है या थूक में मेरा ख्याला होनाने को कहते है उसके लावा अगर इसने liver को involve कर लिया तो तरजाहिर है आपके जो लिफ्टी है वो भी क्या होंगे द्रेंज हो जाएंगे ठीक है अच्छा तो यह इसके क्लिनिकल फीचर्स है नाव दो फाइनल चीज यहां